अस्सलाम वालेकुम students, my name is Hafiza zafar. Welcome to my YouTube channel VU short lecture for VU students by Hafiza zafar. तो कैसे सब students, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो students, आज मैं आपके साथ English 301 का लेसन नंबर 19 शेयर करने जा रही हूँ। इसके अहम टॉपिक्स आपको बताऊँगी दूसरे Lectures की तरह, ठीक है। तो आपने लेक्चर को अच्छे से वॉच करना है स्टार्ट से लेके एंड तक। अगर अच्छे से वॉच करेंगे तो ही आपको समझ आएगी, ठीक हो गया। तो अगर तो आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से पहले चैनल को subscribe कर दें, साथ में जो बेल आइकन का ऑप्शन है ऑल पे क्लिक करें। इससे ये होगा कि मैं जितनी भी मज़ीद लेक्चर की वीडियोस बनाऊंगी, कोई भी असाइनमेंट्स वगैरह का सोल्यूशन शेयर करूंगी, तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाएगा, ठीक हो गया। तो जल्दी से पहले चैनल को subscribe कर दें और वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। जैसे कि पता है कि मैं English 301 के लेसन बना रही हूँ और मिड में बस mid exam में थोड़े ही डेज रह गए हैं और डेट शीट का लिंक भी आ गया है। तो मैं भी लेसन नंबर 19 आपको करवा रही हूँ। थोड़े से तीन चार लेसन रह गए हैं तो इंशाल्लाह वो मैं जल्दी अपलोड कर दूँगी इसके, ठीक हो गया। तो हमारा जो है English 301 का, अ, कवर हो जाएगा mid exam का। चलिए टाइम नहीं वेस्ट करते, जल्दी से पढ़ लेते हैं। आज का जो लेसन है बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बहुत ही ज़्यादा नहीं, ईजी ईजी है as compare to other lesson, because कि ये जो आज हम स्टडी करने लगे हैं इसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, ठीक हो गया। जिन बच्चों ने लेक्चर लिए हुए हैं उनको तो पता होगा और जिन्होंने नहीं लिए वो अगेन इधर समझ लें, ठीक हो गया। Basic organization plan, today we will discuss about basic organization plan, ठीक हो गया। कि जो बेसिक organizational plan होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है। अच्छा, वो ये होते हैं, आउटलाइन में उन्होंने बताया हुआ। फर्स्ट वाली आउटलाइन है direct deductive approach. Direct, direct mean इसका मैं आपको बाद में बताऊंगी, अभी सिर्फ आप आउटलाइन पढ़ें। डायरेक्ट जिसको डिडक्टिव अप्रोच भी कहते हैं, ये नहीं आपको डायरेक्ट का क्वेश्चन ना आए, आपको डिटेक्टिव का पूछ लिया जाए तो आप भूल गए हो उधर, नहीं, डायरेक्ट और डिडक्टिव एक ही बात है, ठीक है। डायरेक्ट का सेकंड नेम डिडक्टिव अप्रोच है, ठीक हो गया। सेकंड वाली है बेसिक organizational plan, उनके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद इनडायरेक्ट और इंडक्टिव organizational plan, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ये हो गया। और इनडायरेक्ट को दूसरे वर्ड में क्या बोलते हैं, दूसरा जो इसका मीनिंग है, मतलब दूसरा नेम इसका है इंडक्टिव organizational plan, ठीक हो गया। इनडायरेक्ट में क्या आ जाता है, इंडक्टिव अप्रोच के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद परसुएसिव रिक्वेस्ट प्लान, ये हमारे पास 5 आउटलाइन है, इनको हम फर्दर डिटेल में मज़ीद पढ़ लेते हैं, ठीक हो गया students. चलें, अच्छा, डायरेक्ट अप्रोच क्या होती है, आपको सिंपली पता होना, वर्ड से ही पता चल रहा है कि डायरेक्ट इंसान की खुद की कॉमन सेंस भी होनी चाहिए, ठीक हो गया। देखिए डायरेक्ट क्या है, किसी चीज़ का डायरेक्ट बोल देना, एक होती है ना हम घुमा फिरा के कोई बात करते हैं, ठीक है, लेकिन कोई चीज़ ऐसी होती है जिसको हम डायरेक्ट बोल देते हैं, Let's suppose आप आपने अपने घर में कोई बात करनी है, ठीक है, तो आप जो है बगैर किसी हेजिटेशन के आप डायरेक्ट वो बात बोल देंगे। ये चीज़ होती है डायरेक्ट में आ जाती है, ठीक हो गया, ये डायरेक्ट अप्रोच। अब हम जब इसकी रीडिंग करेंगे, मैंने आपका कंसेप्ट क्लियर कर दिया कि डायरेक्ट होता क्या। अब हम जब इसको पढ़ लेंगे, स्टडी करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे तो आपको मज़ीद समझ आ जाएगी। When you think that your audience will be interested in what you have to say or willing to cooperate with you, you can use the directed or deductive plan to organize your message. वो कह रहे हैं when you think, जब आप सोचते हैं, यानी आपका जब ख्याल होता है कि that your audience will be interest, क्या आपकी जो ऑडियंस है वो इंटरेस्टेड होगी किसमें, in what you have to say, जो चीज़ आप कहना चाह रहे हैं, बयान करना चाह रहे हैं, ठीक है, और विलिंग टू कोऑपरेट, और कोऑपरेट करेगी आपके साथ, विद यू आपके साथ, ठीक है। वो कह रहे हैं कि जब आपको इस चीज़ का यकीन होता है कि आपकी ऑडियंस आपके साथ इंटरेस्टेड है, ठीक है, अगर आप कोई बात उन्हें कहना चाहते हैं तो वो आपके साथ इंटरेस्टेड है और आपके साथ कोऑपरेट करेगी, तो आप क्या इस बात पे मुतमिन है, ठीक है, इसका ये मतलब था। आगे देख लेते हैं, you can use a direct, तो फिर आप क्या करते हैं, कौन सा प्रोसीजर यूज़ करते हैं, डायरेक्ट और deductive plan to organize your message, आपके मैसेज को ऑर्गेनाइज करने के लिए। वो मैं अगेन बता देती हूँ कि when you think that your, जब आपने कोई बात कहनी है अपनी, ठीक है, अपनी ऑडियंस तक पहुँचानी है, तो आप क्या करेंगे कि वो चीज़ डायरेक्ट बोल देंगे। कब डायरेक्ट बोलेंगे, जब आपको इस चीज़ का ख्याल होगा कि आपकी जो ऑडियंस है वो आपकी बात को फॉलो करे, फॉलो करेगी, आपकी बात को मानेगी, ठीक है, ये चीज़ होती है। समझ आ गई आपको कि बगैर हिचकिचाए हेजिटेशन फील किए बगैर आप अपनी बात अपनी ऑडियंस के साथ कर देते हैं, ये होती है डायरेक्टली, ठीक हो गया। It means you uh, present request or main idea in the beginning which follow up necessary detail and then you close your message with a cordial statement of action you want. We use this approach when the request require no special tact or persuasion. देखें जब आपके पास आपको पूछा जाए डायरेक्ट अप्रोच क्या होती है, तो आपको मैंने कंसेप्ट भी बता दिया है, ठीक है, कि किसी चीज़ को डायरेक्ट बोल देना, मतलब आपको इतना आपको होता है, अपना आपका ख्याल होता है कि अगर आप ये बात कहेंगे कि अगले बंदे को बुरी नहीं लगेगी, हालांकि वो आपके साथ कोऑपरेट करेगा, ये चीज़ होती है। तो यही आपकी डेफिनेशन है जो मैंने हाईलाइट की हुई, when you think that your audience will be interested in what you have to say और विलिंग, ये इसकी क्या होगी डेफिनेशन मैंने हाईलाइट की हुई, ये आपने इसकी डेफिनेशन लिख देनी अगर आई तो, कंसेप्ट भी क्लियर कर दिया। और इस पूरे टॉपिक में कुछ भी नहीं है। और we use this approach, हम ये अप्रोच कब यूज़ करते हैं, when the request require no special tact, और जब कोई भी उसमें स्पेशल टैक्ट की या परसुएशन की ज़रूरत नहीं होती। ये आपने इसकी डेफिनेशन में लिख देना अगर आई तो, ठीक है। ये था पूरा, अ, मतलब पूरा एक जो पैराग्राफ, इसमें यही अहम चीज़ है और मैंने आपको बता दी हुई, इसका पूरा यही मकसद। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैंने एक ही पैराग्राफ पे इतना ज़्यादा आपको समझा दिया हुआ है, ठीक है। बेसिक organizationl plan क्या होता है, तो अब जो है हम बेसिक organizationl plan के बारे में पढ़ लेंगे। पहले तो जब आपको ये टॉपिक आए, आपने इसका कंसेप्ट ऐसे अपने जहन में बिठा के रखना है कि जो बेसिक organizationl plan थे वो दो तरह के थे, ठीक है। वो कौन कौन से थे, उनके नेम कौन कौन से थे, दो तरह के प्लान कौन से हैं, डायरेक्ट रिक्वेस्ट प्लान, दूसरा गुड न्यूज़ प्लान, ठीक हो गया। Basic organizational plan have two plan, कौन कौन से हैं, direct request plan and good news plan, ये हो गया। अब इन दोनों में डिफरेंस आपको आ सकता है, आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि डायरेक्ट रिक्वेस्ट प्लान और गुड न्यूज़ प्लान जो थे इन दोनों में क्या डिफरेंस था, क्या चीज़ें थी, पढ़ लेते हैं। स्टेट द रिक्वेस्ट और मेन आइडिया। डायरेक्ट में क्या करते हैं हम, रिक्वेस्ट करते हैं स्टेट को और मेन आइडिया को, ठीक है, या मेन आइडिया को स्टेट करते हैं या रिक्वेस्ट को। लेकिन गुड न्यूज़ प्लान में यह था कि बेस्ट न्यूज़ और मेन आइडिया, कि जो अच्छी वाली न्यूज़ होती है उसको, बेस्ट को या फिर मेन आइडिया को सिर्फ हम स्टेट करते हैं। उसके बाद give necessary desirable detail for easy reading, यहाँ पे सिर्फ हम डिज़ायरेबल डिटेल देते हैं, ज़रूरी जो इन्फॉर्मेशन होती है ईजी रीडिंग के लिए वो देते हैं। उसके बाद explain necessary and desirable detail with any helpful material, यहाँ पे हम डिटेल भी देते हैं गुड न्यूज़ प्लान में, लेकिन क्या होता है कि वहाँ पे, अ, साथ में हेल्पफुल मटीरियल भी हम ज़रूर देते हैं। Close with a cordial request for specific action and positively end, यहाँ पे क्या करते हैं, क्लोज कर देते हैं रिक्वेस्ट को स्पेसिफिक एक्शन के लिए, कुछ खास अमल के लिए। लेकिन गुड न्यूज़ में क्या होता है कि एंड पॉजिटिवली, इसका जो एंड होता है वो पॉजिटिवली होता है, अच्छी लुक देता है, ठीक है, एंड फ्रेंडली होता है और क्लियरली द डिज़ायर एक्शन, मतलब इसमें ये क्या होता है, give date of action if necessary, मतलब इसमें क्या करते हैं हम नेसेसरी चीज़ें देते हैं। ये था इनका डिफरेंस, आपने ये डिफरेंस याद रखना है, ठीक है। तो क्विज़ में भी आ सकता है या फिर वैसे भी शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, आपने याद रखना है। तो बेसिक organizational जो प्लान था students, उसमें जस्ट टू प्लान थे, कौन कौन से हैं, direct and good news plan, वो मैंने आपको डिफरेंस भी ट्रांसलेट करके बता दिए हैं, ठीक है। होप्स हो कि इधर तक आपको समझ आ गई होगी, मैंने बड़े अच्छे से आपको डिस्क्राइब कर दिया। इसके अलावा भी आपको ना समझ आई हो, किसी क्वेश्चन का ना पता चला हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे देख लेते हैं। अब ये जो उन्होंने इतना ज़्यादा लॉन्ग लेंथ ही लिखा हुआ है, look at the following letter which is request to the seller and require no special tact और परसुएशन, डियर सर वो इंटेंड। अच्छा, यहाँ पे उन्होंने क्या किया है कि कोई परचेज़ करने वाली चीज़ है, सेलर और फ़र्ज़ कर लें कि कोई शॉप, शॉप है किसी मतलब दुकानदार और, अ, कोई चीज़ लेने वाला है, उन दोनों के दरमियान डिस्कशन होने लगी। अब मतलब मैं आपको खुद से एग्जांपल देके बता रही हूँ, देखें चले पढ़ लेते हैं। We intended to purchase a new office copier, we would like to consider a B H P copier and wonder if you have a model that would suit our needs. वो अच्छा, ये जो सारा पैराग्राफ है ना, इसमें यही लिखा हुआ है कि, अ, हमें ना आप कॉपीज़ परचेज़ करनी है, ठीक हो गया, तो आप जो है ना हमें 300 कॉपीज़ दे दें इस मंथ में, या फिर इसकी 25 कॉपीज़ बना दें वन टाइम में, ठीक है, ये सारा कुछ लिखा हुआ है। अब इस बात को हम कंसाइज फॉर्म में भी तो लिख सकते थे ना, शॉर्ट फॉर्म में।
अब ये देखें, ये जो लास्ट वाली लाइन है following is an example of having main idea in the beginning, कि उन्होंने जो मेन आइडिया है वो फर्स्ट लाइन में ही बता दिया कि we intending to purchase a new office copy, कि हम जो है ना आपकी कॉपीज़ जो है वो परचेज़ करना चाहते हैं, ठीक है, सिंपल सी बात। अब कितनी परचेज़ करनी है, कितने टाइम में करनी है वो अलग बात है, लेकिन उन्होंने ये तो बता दिया ना कि हमें कॉपीज़ परचेज़ करनी है आपकी, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने मेन आइडिया बता दिया है कंसाइज फॉर्म में करके। अब ये जो नीचे उन्होंने इसी तरह से एक और एग्जांपल दी है, डियर मिस्टर गुल, ये आपने स्टडी कर लेनी है, खुद ही इसको रीड कर लेना, कोई मुश्किल नहीं है। मेरा काम था आपका कंसेप्ट क्लियर करवाना जो मैंने बता दिया हुआ। और ये इसका मकसद क्या था, इन सारे लेटर्स का ये मकसद है कि किसी चीज़ को कंसाइज फॉर्म में करके बताना, मतलब उसका मेन आइडिया एक ही फॉर्म में क्लियर कर देना, ठीक है। यहाँ से कुछ भी करने वाला नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है इतना, ये जैसा आपको उन्होंने एग्जाम्पल समझाने के लिए दी हुई थी, और इसमें से कुछ भी नहीं आने वाला। ये जेंटलमैन, ये भी एग्जाम्पल है, ये डियर मिस्टर हाफिज, ये सारे लेटर अपने खुद पढ़ने हैं, ठीक है। इसमें कुछ भी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, जैसे आपकी रीडिंग के लिए, आपके माइंड के लिए, आपके समझने के लिए नहीं है इतना, ठीक है। The goodwill letter you write will probably be successful when you can answer yes to the following question. If you were the reader, would you honestly like to receive this letter? अच्छा, यहाँ से भी कुछ ज़रूरी नहीं है स्टूडेंट्स, यहाँ से देख लेते जो हमारा मेन टॉपिक है ना, जो पेपर में आने वाला है, ठीक है। इनडायरेक्ट और इंडक्टिव organizationl plan, इसकी आपको डेफिनेशन आ सकती है, ये आपने कर लेनी। If you think that your message might upset your reader और listener, you use the indirect plan to ease your audience into the part of your message that show that you are fair minded. ये इतना ज़्यादा जो लेंथी लिखा हुआ है ना, इसको मैं आपको कंसाइज में बताती हूँ, शॉर्ट फॉर्म में ट्रांसलेट करके बताती हूँ। डायरेक्ट में क्या था, ध्यान से सुनना आपने। डायरेक्ट में क्या था कि जो डायरेक्ट प्लान था उसमें ये था कि हम अपनी चीज़, कोई बात जो है डायरेक्ट बोल देते हैं और हमारी ऑडियंस को बुरा भी नहीं लगता, हालांकि वो हमारे साथ कोऑपरेट करती है। ये हो गई डायरेक्ट चीज़, तो हम क्या कर देते हैं, डायरेक्ट बोल देते हैं, क्योंकि हमें पता होता है हमारी ऑडियंस ने हमारे साथ कोऑपरेट करना होता है। जबकि इनडायरेक्ट में क्या होता है कि अगर हम अपनी कोई बात कहते हैं, हम अपनी बात नहीं सही से कह पाते, बिकॉज कि अब क्या पता हमारी ऑडियंस को ये बात अच्छी लगे या ना लगे, वो हमारे साथ कोऑपरेट करें या नहीं करें, ठीक है। इस चीज़ का तो हमें इलम नॉलेज नहीं ना होता, इस वजह से ये इनडायरेक्ट में आ जाती थी। इनडायरेक्ट मीन हम जो है इनडायरेक्टली तौर पे करते हैं बात, घुमा फिरा के बात करते हैं, मतलब फ्री फ्रीली तौर पे नहीं कर सकते, फ्रीली माइंड नहीं कर सकते, ठीक है, ये चीज़ है। ये देखें जैसे कि उन्होंने बताया हुआ, if you think that your message might upset your reader और लिसनर, अगर आपका मैसेज आपके रीडर या लिसनर को अपसेट करता है तो you use the indirect plan. तो आप यूज़ कौन सी अप्रोच यूज़ करेंगे, कौन सा plan, indirect plan, to ease your audience into the part of your message, जो कि आपके मैसेज को समझ सकें, that show the that you are fair minded, और जो आपको शो करवाए कि आप फेयर माइंडेड हैं, ठीक है। आप जो है विदाउट हेजिटेशन बात नहीं कर सकते, मीन टू से डैट के आप जो है फ्रीली बात नहीं कर सकते, आपको हेजिटेशन फील हो रही है।
अच्छा ये था, अगर आपको डेफिनेशन आ जाती है इंडायरेक्ट अप्रोच की तो आपने ये डेफिनेशन लिख देनी है। तो आप, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको लाइट नहीं लें, ठीक हो गया। पहले तो ग्रैंड क्विज़ हुआ करते थे तो हम जो है ना हेल्प मटेरियल गूगल से भी ढूंढ लिया करते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स। इस बार जो है मिड एग्जाम है, इसको सीरियस लें, अच्छे से स्टडी करें, अच्छे से लेक्चर सुनें, तो इंशाल्लाह आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, मिड आपका अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन इस तरह से भी बन के आ सकता है, define sorry differentiate between direct and indirect approach, ठीक हो गया। तो आपने इन दोनों का जो है अच्छे से पॉइंट बना बना के इन दोनों का डिफरेंस लिख देना है, ये लॉन्ग में भी आ सकता है क्वेश्चन, ठीक हो गया। मैंने आपका काफ़ी कंसेप्ट क्लियर करवा दिया हुआ है। उसके बाद देख लेते हैं ये क्या organizationl plan जो है। अच्छा, this approach consist of four parts. ये जो अप्रोच है इसकी फोर पार्ट्स होती हैं, उस पर मुश्तमिल होती है फोर पार्ट्स पे। कौन कौन सी organizationl plan जो है, परसुएसिव रिक्वेस्ट प्लान, यहाँ से देखिए बफर, एक्सप्लेनेशन, डिसीजन, हेल्पफुल, ये आपने खुद पढ़ लेना है, इसमें से कुछ भी ज़रूरी नहीं है, बस आपको याद रखना चाहिए कि ये फोर पार्ट्स पर कंसिस्ट होती है। अब इसमें जो अहम चीज़ है that is buffer. Buffer का आपको पता होना चाहिए ये क्या चीज़ है, इसका कंसेप्ट पता होना चाहिए, इसकी डेफिनेशन आपको होनी चाहिए, because कि ये जो बफर वाला टॉपिक है, पॉइंट है, ये हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं, बल्कि ये सारा जो लेसन है हम प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो अगेन ये वाला लेसन रिपीट हुआ है। बफर क्या होता है? Buffer is a statement that is meant to bring the reader to a positive frame of mind. Buffer एक ऐसी स्टेटमेंट है जिसका मतलब होता है bring the reader to a positive frame of mind, कि रीडर के माइंड में कुछ पॉजिटिव ख्याल लेके आना, ठीक है। It it can be of the following types. इसकी दर्ज ज़ैल टाइप्स हैं, कौन कौन सी? Agreement, appreciation, assurance, compliment, cooperation, fairness, good news, understanding, ठीक हो गया। वन टू एट, ठीक है, वन टू एट इसकी टाइप्स हैं बफर की, ये आपने याद रखनी है। क्विज यही छोटे छोटे क्विज बन के आते होते हैं, तो अपने वन टू एट जो है इसकी याद रखनी है। हाँ जी, ये तो इसकी तो एट टाइप्स थी बफर की, ठीक है। तो आपको फ़ौरन से क्विज़ आपने लगा देना अगर ये आया तो। बाकी आपको इसके नेम भी याद होने चाहिए, मतलब ये जो है किसी भी लिहाज से शॉर्ट क्वेश्चन बन के आ सकता है। बफर क्या होता है? Buffer is a statement that is meant to bring the reader to a positive frame of mind. It can be of the following types. अगर ये पूरा लिख देंगे तो आपको दो मार्क्स तीन मार्क्स अच्छे हो जाएंगे, पक्के हो जाएंगे, ठीक हो गया, मतलब अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। उसके बाद एग्रीमेंट, अप्रिसिएशन, कोऑपरेशन, ये सारा क्या है? Fairness, good news, understanding, choosing the best approach. ये जो लास्ट वाला है ना, चूजिंग द बेस्ट अप्रोच, ये आपने खुद करना, अपनी हैंड आउट लेके सुकून से जब लेक्चर सुन के, ठीक है, लेक्चर को समझ लिया आपने, आ, फिर बाद में आपने क्या करना है, इस लेसन की हैंड आउट पकड़ के वहाँ से आपने अच्छे से इसको फिल करना है। बहुत ईजी है। टू कंफर्म रिजर्वेशन, आपने यहाँ पे जो फिल इन द ब्लैंक्स है उसको फिल करनी है, अप्रोच बतानी है, रिएक्शन बतानी है। अगर ये ये सारा कुछ रीडर कह रहा है कि ठीक है, आपने इसको बस पढ़ लेना तो आपने इसको हल कर लेना है, ये आपका क्वेश्चन ही तो क्लियर हो जाएगा। बाकी यहाँ पे कुछ टॉपिक रह गए हैं। हाँ जी, एग्रीमेंट क्या होता है? Find a point on which you and the reader share similar views. For example, we both know how hard is it to make a profit in this industry. मतलब एग्रीमेंट, कुछ दलाइल देना, एग्रीमेंट करना, एप्रिसिएशन, कोऑपरेशन करना, मतलब जब हम कोई चीज़ इंडस्ट्री से लेते हैं तो उसमें कोऑपरेशन भी होता है, मतलब किसी भी लिहाज से अगर देख लें, लेटर लिख रहे हैं, अपने लेटर लिखना है या फिर मैसेज वगैरह, तो उसमें भी कोऑपरेशन होती है, ठीक है। फेयरनेस में देख लें, यहाँ से कुछ भी नहीं है करने वाला, मुझे तो कुछ भी नहीं इतना ज़रूरी लग रहा, ठीक है। बाकी आपने क्या करना है, अवॉइड करना है इन चीज़ चीज़ों से। When writing a buffer, जब हम बफर लिखते हैं, you need to avoid certain thing, exam examine the following, avoid saying no, ठीक है। हाँ जी, तो स्टूडेंट्स जब आपने एक बफर राइट करना है, बफर को लिखना है किसी भी चीज़ को बफर में, तो आपने क्या करना है, इन चीज़ों से अवॉइड करना है। वो कौन कौन सी हैं? अवॉइड सेइंग नो, नो कहने से आपने अवॉइड करना है, ठीक है, अपने लेटर में। उसके बाद avoid using a none at all tone, ये वर्ड भी, ये सेंटेंस यूज़ करने से अवॉइड करना है। उसके बाद avoid wordy and irrelevant phrases and sentences, आपने क्या करना है कि जो इरेलीवेंट यानी गैर ज़रूरी पैराग्राफ्स होंगे और सेंटेंसेस होंगे उनसे अवॉइड करना, ठीक है। अवॉइड होता है परहेज़ करना, ठीक है, एहतियात करनी है। अवॉइड अपोलोजाइजिंग, इससे भी अपने परहेज़ करना है, एंड मतलब अपोलॉजी से, an apology weakens your explanation of the unfavourable decision, ये आपके फेवरेबल जो है अनफेवरेबल होती है, आपके डिसीजन को वीकनेस बना देती है, weakens. Avoid writing a buffer that is too long, और ये भी आपने अवॉइड करना है कि आपका जो बफर है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लेंथी नहीं होना चाहिए, शॉर्ट फॉर्म में होना चाहिए, कंसाइज होना चाहिए, मीन टू से छोटे सेंटेंस में होना चाहिए। ठीक हो गया स्टूडेंट्स। तो लास्ट में मैंने आपको बता दिया है कि ये आपने क्वेश्चन जो है कर लेना बैठ के, आपको समझ आ जाएगी इसकी, कोई मुश्किल नहीं है इसमें, ठीक है। अगर यहाँ पे ये भी मैं आपको एक एक वर्ड बताऊंगी ना तो बताने में कोई मसला नहीं है, पता क्या वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। जो मेन पर्पस था ना मैंने आपको बता दिया, जो अहम टॉपिक थे इसमें, और ये आपने ज़रूर करके जाना है। ये लेसन जो है बहुत ज़्यादा अहम ज़रूरी है, मैं अगेन आपको कह रही हूँ, आपने ये ज़रूर करके जाना है पेपर वाले दिन। हाँ जी, तो होप सो students कि आपको मेरे लेसन की बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ आई होगी, बिकॉज़ मैंने वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करके बताया आपको, इसके अहम टॉपिक्स आपको निकाल के दिए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन और क्विज़ भी बना के दिए हैं, ठीक है। तो बहुत मेहनत के साथ लेक्चर बनते हैं, बिकॉज़ के स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट आती है कि मैम इस सब्जेक्ट पे भी बनाएं, इस सब्जेक्ट पे भी बनाएं, तो एज अ खुद भी मैं स्टूडेंट्स हूँ एक तो टाइम निकालना पड़ता है काफ़ी, इसलिए सपोर्ट ज़रूर किया करें, लाइक करें वीडियो को, शेयर भी करें और साथ में कमेंट में बताएं मुझे कि आपको मेरा लेक्चर किस तरह से लगा है, अच्छा लगा है या फिर कोई और इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए मुझे आपको समझाने में। ठीक है, अपनी तरफ से मैं इधर बेस्ट देती हूँ आपको। बाकी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, ठीक है, क्योंकि बहुत मेहनत से वीडियोस बना रही हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और अच्छे से तैयारी करें अपनी mid exam की। अल्लाह हाफिज़ students.